रेडी फड़ी यूनियन गांधी चौंग पठानकुट की और से आज चेर्मेन वंजाब विभूती शर्मा के साथ एक बैठर की गई उनकी और से उनको बताया गया कि नगर नेगम के अधिकारियों की और से उनको तंग परिशान किया जा रहा है इसकी वज़े से उनको रोजी रोटी कमाना काफी मुश्किल हो गया इस मौके पर मीडिया को जानकरी देते हुए उनने बताया कि नेगम के अधिकारी बार बार उन्हें रेडियों के आगे लगी हुए तिरपाल को लेकर तंग किया जा रहा है जो कि सरसर गलत है इस मौके पर बोलते हुए चेर्मेन विभूती शिर्मा ने नेगम हधिकारियों को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर उनकी और से दोबारा इन रीडी वालों को टंग परिशान किया गया तो उनके साथ धरने पर बैठने को बवे मजबूर पोचाएंगे हाई आपको दिखाते हैं पठान कोट से समधा तालकी सरोच की रिपोर्ट मैं फड़ी जूने दा परदाना जी आज रेलवे रोड़े उते जड़ियां फड़ियां लग दियां दोनों तेन तेन फोड़े विच और इना नों परशाशन तंग का रहा कि जड़ियां दो दो पालन पोशे कर देने एको तकरीब पजास साथों थे अपना रोटीरो जी कमादेने ते अजिए जब पूती शर्मा जी अलकान चार्ज को आए हैं इना दी मांग लागे अजिए ना के मांग करने हैं कि अपनी सरकार के इसाड़ा जड़ा दुखडा रखो ते साड़े पालब भी नहीं आदी लेकन ए परशाच न रोक दा प्यादी रेलवे रोड दी फड़ी जूनियन सारी जड़ी अपने साथे रिमेश को कि जीन रेड़ी जूनियन दे परदान इना दी लाके ना सारे नो मेरे को लाएने इनने अपनी समस्या देसी है के परशाच से ने नो अपने बच्चे उना दे बच्चे जड़े है और आज तो क्यों परशान किता जा रहे हैं इसकार कि इननों परशान जिड़ा इसी नहीं होड़ेंगे आमादी पार्टी लोगां दी सरकार रहता इन लोगां ने सा नोचुनिया है इनलोगां ने पजाब देवेचा आमादी पार्टी जी सरकार बनाई है और अगर ए परशान होंगे तो बेला उप निसरदेदे आएगी और आसी परशान हो गए परशासन में कहना कि यह साथ सा तरसाल तो है नो किसे नो कुछ नि किया अज कि प्रावलम आगी है कि जड़ा जगतम तुसी कदी किसे नो कि शादे कि नो प्रर्शान करो ता कि लोग पेर जड़ी गळलत Нभी आंग जिसक नी पालिया जान लुसत्य चाहएं-ठीक मतल्या भड़न Kirsty की सपत करें सब्सक्राइब कल जहां। तो मैं यह बार्णी भी जाना जाना है आपसरानू कि कम से कम सुतर जाओ ऐसा नहीं होड़ दियांगे अगर कोई शाइर दे लोगान परशान किता गया तो अपना काम करन देता जाओ